Hello Friends, मैं हूँ अपके समने गोरो मिगलानी इस वीडियो में जो टोपिक हम डिसकस करने जा रहे है That is Planning तो टोपिक स्टार्ट करने से पहले हम बस एक बार ये देख लेते हैं कि हमको क्या-क्या स्टडी करना होगा Planning का मीनिंग क्या है? Then Features, Planning की Importance या Significance भी कह सकते है Planning की क्या Process है इसमें हम Planning के 10 Steps स्टडी करेंगे फिर हमको स्टडी करना होगा Types of Plans जिसमें हम 8 चोटे-चोटे Topics डिसकस करेंगे Then हमको डिसकस करना होगा कि Planning की क्या Limitations है तो पूरा Topic Explain करने से पहले मैं आपको बस एक बात बोल देता हूँ कि हो सकता है कि इन कुछ Topics में से एक दो Topics आपके syllabus में ना हो पर फिर भी आप पूरे Topic को बहुत अच्छे से स्टडी कीजिए क्योंकि exam में आपके सामने फिर भी कुछ भी आ सकता है तो आईए अब हम चलते हैं Planning के Chapter की और Planning के Topic की और Simple सी बात Planning क्या होती है Planning वो हमारे Life का वो एक ऐसा Important Factor है जिसके बिना ना तो आपकी Life चल सकती है ना मेरी Life ना ही किसी Organization की Even दा अगर आपको घर से भी निकलना है सड़क पर भी चलना है School जाना है College जाना है घर का कोई काम करना है तो हर चीज से पहले Definitely हमारे मन में Planning तो होती ही है अब उस Planning को चाहिए हम बोल कर करें या Mentally prepare हो जाएं या उस Planning को हम कहीं पर लिख लें That is also a Planning मतलब कोई भी काम करने से पहले जब हम उस बात के बारे में Management का जो ये Topic है Planning का उसके अंदर हम ये देख लेते हैं कि Planning हमारे लिए है क्या Simple सी बात Planning अगर मैं आपको Simple सी Definition दू Management के विहाव पर तो Planning Management का सबसे First Function होता है सबसे First Function क्योंकि Planning के अंदर हम ये Decide करते हैं कि हम क्या Target लेकर चल रहे हैं उस Target को पूरा करने के लिए हमको कौन-कौन सा काम करना है क्योंकि अगर हमारे पास Target नहीं है तो Target के बिना हमारा Management के अंदर Organizing Staffing, Directing और Controlling इन सभी कामों को करने का भी कोई मतलब नहीं रह जाता है इसलिए Planning के अंदर हम पहले से ही कर लेते हैं कि हमने क्या काम करना है कब करना है किसने करना है और किसके दौरा किया जाना है ये सारी बाते हम पहले से ही Planning में Decide कर लेते हैं मतलब Planning क्या है Planning Reality के अंदर एक Intellectual Process है एक मानसिक परिकरिया है जिसमें हम Advance में ही Set कर लेते हैं कुद को Deciding in Advance What to do क्या करना है How to do कैसे करना है ये वो काम कब करना है और इसको किसके दौरा किया जाएगा बदलब Planning एक Intellectual Process है जिसमें हम Advance में Set कर लेते हैं तो मैं आपको बता रहा था कि Planning Management का First Step होता है तो इस Step के बाद क्या आता है जब हम Planning कर लेते तो उसके बद क्या करते हैं Organizing, Staffing, Directing and Controlling पर Planning जो है हमारा सबसे First Step है तो आज हम Planning के ऊपर ही हम बात करेंगे क्योंकि ये chapters अपने आपके अंदर ही हम आगे जब हमारे आएंगे तो तब हम Study करेंगे Organizing क्या है, Staffing क्या है, Directing क्या है आज हम बात करते हैं सिरफ Planning के बारे में तो हम Planning का Meaning पढ़ने के बाद Definition देखने के बद हम ये देख लेते हैं कि Planning के Features क्या होते हैं सबसे पहली बात जो मैं आपको भी बोल रहा था कि Intellectual Process Planning करना वास्ताव में एक मानसिक प्रिक्रिया है आप अपने दिमाग से अपनी बुद्धी का प्रियोग करते हो ये देखते हो कि कब करना है, कैसे करना है किसके क्या द्वारा किया जाना है आप उस काम का चाहिए आप अपने माइंड में एक लिस्ट प्रिपेर कर लो चाहे आप उसको लिख के रख लो कहीं पर तो definitely वो एक बोधिक प्रिक्रिया है मानसिक प्रिक्रिया है जो आपको दिमाग से करने ही पड़ती है चाहे आप future का एक blueprint ready करके रख लेते हो तो definitely जो हमारा planning है वो एक intellectual process है दूसरी बात है selection of best planning से हम क्या करते है सबसे best से best alternative का selection करते है क्योंकि जब भी हम कोई काम करने लगते है तो काम करने के काफी सारे method होते है काफी सारे तरीके होते है तो planning क्या करता है आपको सबसे best alternative निकाल के देता है सबसे best method हमको निकाल कर देता है फिर तीसरी बाद आती है कि planning is applied everywhere, planning ऐसा नहीं है कि सिरफ घर में ही या school में या college में apply होता है, planning एक ऐसा process है जो आपको हर जगा applicable करने को मिलेगा, अब चाहिए वो top level management है, middle level management है या lower level management है, चाहिए school है, चाहिए college है, चाहिए office है, चाहिए government है, चाहिए कोई भी department है, हर department है, हर जगा पर, आपके घर में, आपके दिमाग में study करने से पहले, घर से निकलने से पहले, planning हर जगा पर apply होता ही होता है, कुछ भी हो जाए, planning is applied everywhere, चोथी बात है, क्या feature है planning का primary function, ये बात हम पहले भी study कर चुके है, planning करना, हमारा management का सबसे पहला function होता है, क्योंकि बाकी के function इ एक साल के अंदर हमारा target क्या होगा, एक साल के अंदर हमारे expense कितने हो जाएंगे, एक साल के अंदर हमारा income क्या होने वाला है, तो ये forecasting में depend है, छटी बात continuous process, planning जो है, ये continuous होने वाली process, लगातार चरने वाली प्रिकरिया है, ऐसा नहीं है कि आपने आज planning कर लिया, आपको क तब भी planning जरूत है, controlling करना है, तो वहाँ पे भी planning की जरूत होती है, planning आपको हर step पे करनी पड़ती है, आप जब घर से निकलते हो, तो आप कभी note करना कि हमको हर एक step के उपर planning तो करनी ही होती है, हम एक शहर गए, दुसरे शहर जाने के लिए planning, तीसरे शहर जाने के लिए planning एक बुक को पढ़ने के लिए planning अगली बुक को पढ़ने के लिए planning, एक exam लिए planning, next exam के लिए planning, तो सारा का सारा जो life हमारा होता है वो planning की उपर ही चलता है, तो planning एक continuous process है, साथवी बात फ्लैकसिबल, planning फ्लैकसिबली होना बहुत जूरी है, क्योंकि flexible होगा तो आप उसमें चाहिए आठी बात इंडर डिपेंडेंस प्लानिंग के अंदर जितने भी step होते हैं जितने भी department होते हैं मालो एक बहुत बड़ा ओर्गेनाज़ेशन है उस ओर्गेनाज़ेशन के अंदर बहुत सारे department होते हैं for example production marketing maintenance development finance का department तो ये सारे department आपस में related रहते हैं किसको लेकर जो हमारा main target है तो ये सारे के सारे department आपस में भी connected रहते हैं और हमारा जो firm का हमारी जो company का जो main target होता है उसके उपर भी dependent रहते हैं मला planning के अंदर सारे के सारे लोग सारे के सारे functioning सारे के सारे department एक main टार्गेट को लेकर dependent रहते ही हैं नाइन्थ टोपिक है हमारा creates coordination planning जब हो जाती है तो हमारे सारे के सारे बाकी की जगाओ पे भी हमारा coordination होना start हो जाता है for example production department को production department को finance department के साथ coordination हो जाएगा marketing department का भी coordination production के साथ हो जाएगा ऐसे ही सारे department का सारे लोगों का अपस में coordination हो जाता है अगर school में मान लिजी एक teacher अगर planning ना करे तो क्या पढ़ाएगा class में उसका बच्चों के साथ coordination हो पाएगा नहीं हो पाएगा क्या principal को जवाब देना पड़ जाए कि मैंने class में जाके क्या पढ़ाया जवाब दे पाएगा नहीं दे पाएगा पर अगर पहले से हमने planning दे रखी कर रखी है तो वो teacher अपने management को अपने principal को और बच्चों के प्रती जो responsibility है वो अच्छे से पूरी हो पाती है इसलिए planning coordination भी generate कर देता है दसनी बात है limited factors देखो कहीं पर भी हम काम करें एक काम को करने के लिए हमारे पास resources होते हैं वो लिम्टिड होते हैं पैसा हमारे पास limited है resources limited है labor limited है planning से क्या करते हैं उन factors का जो हमारे पास limited होते हैं हम उनको proper utilize करना सीखते हैं क्योंकि हर व्यक्ति के पास हर चीज अवेलेबल नहीं होती मनुश्य की सबसे खास बत यही है कि हर मनुश्य के पास हर व्यक्ति के पास limited resources प्लानिंग क्या करता है limited resources को ही maximum way में maximum profitable कैसे बनाना है उसको maximum utilize कैसे करना है यह सारा काम किसे होता है planning से ही होता है तो यह हमारे हुए planning के feature कहे लिजी characteristics कहे लिजी या planning के लिजी कि planning की nature क्या होती है अब हम study करने जा रहे हैं कि planning के advantages क्या है importance क्या है यहां से हमारे काफी सारी importance निकल कर आएंगी पहली बात planning का advantage क्या है अगर हमने planning कर ली planning कहाँ पर helpful हो जाएगा कहाँ पर फाइदा मिलेगा organizing करने में फाइदा मिलने वाला है staffing करने में benefit मिलेगा direction करने में benefit मिलेगा control करने में भी benefit अबको मिलने वाला है इसके इलावा भी काफी सब advantages जो में पढ़ने जा रहे हैं पहली बात planning से पहला advantages focusing organizational objective planning होने से क्या होता है हमारे organizational का जो objective होता है हमारी firm का जो objective होता है हम उसके उपर अच्छा से focus कर पाते हैं और वो focus होते होते हैं हम उसको प्राप्ती भी कर लेते हैं attain भी कर लेते हैं दूसरी बात आती है कि minimize uncertainties planning करने का दूसरा सबसे बड़ा फाइदा क्या होता है हम भविश्य में होने वाले losses का disadvantages को minimize कर देते हैं पूरी तरह से खतम तो नहीं कर सकते पर हम minimize कर देते हैं uncertainties को अनिश्ची तताओं को तीसरी बात battery utilization battery utilization किसका man का, labor का, capital का, money का, land का, जमीन का हर चीज का हम battery utilize कर पाते हैं क्योंकि planning के अंदर हम पहले decide कर लेते हैं कि हमने काम कैसे करना है किस से करवाना है कोन करेगा कब करेगा किसने क्या use करना है किसने क्या नहीं करना है इसलिए हर चीज का अच्छे से हम utilize कर पाते हैं चोथी बात economic in operation जब planning कर लेते हैं उसके बाद जब हमारा काम start होता है तो हमको वो सस्ता पढ़ता है क्योंकि आपने कभी भी देखा हो नोट किया होगा जब आपको कहीं पर पहुँचना है किसी शहर में दूसरे शहर में पहुँचना है अगर आपको रास्ता नहीं पता है तो आपका समय ज़्यादा वेस्ट हो जाता है अगर हमको target पहले से पता है planning आपने पहले से की हुई है आपका समय बचने वाला है पैसा भी बचने वाला है तो operations के अंदर economy आ जाती है सस्ता पढ़ जाता है वो पांची बात helpful in the coordination ये बात हमने यहाँ पर भी बड़ी थी कि coordination बनाने में सभी departments का आपस में सहयोग होने लगता है coordination होने लगता है चटी बात आती है helpful in control for example planning में मैंने ये fix किया कि मैंने मालो 5000 5000 मैंने गाडिया बनानी है लास्ट में जब हमारा साल खतम हुआ तो मेरी गाडिया बनी 4000 तो controlling करने में भी पता चल जाएगा क्योंकि देखो standard कितना fix किया था 5000 planning कितने की की थी 5000 की result कितने का आया 4000 तो मैं अब check कर सकता हूँ कि मेरा जो 1000 का difference आया है labor के उपर हो सकता है time waste कर रही हो machine के उपर हो सकता है वो waste हो हमको machine नहीं लेकर आनी पड़े तो काफी सरी चीज़ों के उपर आपका control हो सकता है कब होगा जब आपने planning अच्छे से की है फिर साती बाद आती है encourages creativity जब आप planning कर लेते हो planning करने के बाद सब लोगों को organization के लोगों को बता देती हो कि हमने ये काम करना है अगले 10 सालों के अंदर तो हर व्यक्ति के हर person के अंदर से creativity निकल कर आती है कि मैंने ये काम नए नए तरीके से कैसे करना है मालो मैंने आपको target दे दिया कि आपने कोशन घर से करके लाना है मैं आपको answer नहीं बताता आप क्या करोगे उस कोशन का answer ढूड़ने के लिए 10 तरीके और भी खोज निकालोगे हो सकता है कि उस कोशन को solve करने के लिए आप 100 method भी निकाल दो तो planning करने से क्या होता है creativity निखर कराती है ये हुई हमारे advantages अब हम बात करते हैं कि planning की process क्या होती है बिल्कुल simple topic है 10 point है steps के अंदर आपकी book में हो सकता है कि 7.08 point है but it's okay हम planning की process को 10 points में study करने वाले हैं पहला point है perception of opportunities देखो मालो मेरे मन में एक target आया मेरे मन में आया कि मैंने एक business start करना है वो business start करने से पहले मैं क्या करूँगा उस business की पहले मैं अवसरों की खोजूँगा कि मेरे business को जो मैं start करने जा रहा हूँ उस business को start करने की market के अंदर opportunities क्या है क्या मेरा business success हो पाएगा जो का मैं शुरू करना चाहता हूँ, वो कितना होगा, कैसे होगा, कब होगा, तो सारी के सारी opportunities मैं देख लेता हूँ, for example, lockdown के टाइम पर कोरोना काल के अंदर क्या हुआ, companies ने देखा कि mask और sanitizer की sale बहुत हो सकती है, तो उन्होंने planning किया होगा सबसे पहले, opportunities को देखा होगा कि हमारा market के अंदर हमारे लिए क्या अवसर है, हम market के अंदर भी क्या sale कर सकते हैं, हाला कि पास लोगों के पास पैसा नहीं था, नहीं है, फिर भी लोग कम से कम sanitizer और कम से कम mask जरूर करिदने वाले हैं, क्यों, क्योंकि उन companies ने opportunities को पहचाना है, तो सबसे पहले हम क्या करते है और अप्जेक्टिव की perception करते हैं, उदेश्यों का निर्धारन करते हैं, target को fix करते हैं, कि हमारा target हमारा क्या होने वाला है, दूसरी बात objectives fix करते हैं, जब हम planning करते हैं, तो फिर हम objective उस करते हैं, कि मैंने क्या target पूरा करना है, मेरी company का target क्या होगा, मुझे fridge बनाना है, scooter बन बनाना है, whatever, जो भी है, आप अपने यहाँ पर आके अपने objective करते हैं, मेरे objectives क्या होगे, मैं क्या-क्या करने वाला हूँ, कैसे करने वाला हूँ, सब आपने objective को fix करते हो, फिर planning limitations, देखो, हमारे पास हर चीज़ limited होती है, मानलो आप business start करने जा रहे हो, पर आपके पैसा सिर बाहर जाके काम नहीं करना है, 10 क्रोड से आप काम नहीं करना है, क्योंकि आपके पैसे 10 क्रोड है, state के अंदर ही काम करना है, तो planning क्या करना है, अभी आपको limitations के भी planning आपको कर लेनी होती, limited resources के लगा लो, whatever, जो आप करना चाते हो, फिर आती है making a forecast, making a forecast का मतलब है, कि आप क कहीं government तो change नहीं हो जाएगी, कहीं inflation, मतलब महंगाई तो नहीं बढ़ने वाली है, कोई नई company मेरे competition में तो नहीं आ जाएगी, कहीं कुछ ऐसा problem तो नहीं आ जाएगा कि मेरा business ही नहीं चल पाए, तो आपको पहले से ही सारी के सारी forecast भी करके चलनी होती है, फिर क्या करते है search for alternative courses, देखो, जब हमने target fix किया है ना, तो उस target को पूरा करने के लिए हमारे पास काफी सारे alternative होते हैं, तो हमको सारे के सारे alternative ढूणने पड़ते हैं आपर आगर, कि एक काम को करने के अपने पास 5 तरीके हैं, अपने को यहाँ पर क्या करना है, 5 के 5 तरीके हो सकते हैं, आचो method का आपस में comparison करना है, अब हमको यह देखना है कि कौन सा अच्छा है, कौन सा पूरा है, किस से target पूरा हो सकता, किस से target हमारा पूरा नहीं हो सकता, हम यहाँ पर evaluation करेंगे, पर अभी तक हमने alternative को select नहीं किया है, सिरफ evaluate कर रहे हैं, फाइदा और नुकसान देख रहे करते हो, 7th step के उपर आकर, 8th step के उपर आकर आपको क्या करना होता है, काफी सारे plan भी decide करने होता है, क्योंकि जब आपने target fix किया है, तो उस target को पूरा करने के लिए काफी सारी छोटी-छोटी processes भी fix करनी होती है, for example, मान लीजिए कि आपने एक car बनानी है, अब car ऐसे नहीं बन जाएगी, car थो हमने target ले लिए, car बनानी है, पर car को पूरा करने के लिए छोटी-छोटे step भी आपको लेने पड़ेगा, tire मंगवाना पड़ेगा, कहीं से body लेनी पड़ेगी, कहीं से paint लेना पड़ेगा, department बनाने पड़ेगे, purchase department बनाना पड़ेगा, sale department, advertisement, advertisement, finance का department, तो एक target को पूरा करने के लिए हमको छोटे-छोटे plan भी बनाने पड़ते हैं, ninth step के उपर आकर हम क्या करते हैं, जो भी हमने plan बनाए, जो भी हमने objective fix किये थे, उसको हम implement कर देते हैं, implement करने के बाद हम budget भी बना देते हैं, कि हमारा कितना खर्चा होने वाला है, इस target को पूरा क करने से हमारी कितनी income होने वाली है, तो यहां पर आके हम implement भी करना start कर देते हैं, दसनी बात है review of plans, जो भी हमने plan बनाया है अब तक, हमने उसको क्या करना था, time से time, बार बार उसको check भी करना होता है, क्योंकि मानलो मैंने आज काम start किया, एक महीने के बाद मानलो government change हो गई, या कोई government की ऐसी policy बन गई, तो मेरे को अपनी planning में change भी करना पड़ सकता है, इसलिए आपको लगातार अपने बनाये हुए planning के उपर निगरानी रखने पड़ती है, ताकि अगर कुछ changes आए, तो मैं अपने plan भी उसी के according ही change कर दूँ, यह हुई हमारी planning की process, आज हमने topic में क्या देखा chapter के अंदर, planning क्या होती है, planning क्या है, क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, किसके द्वारा किया जाना है, planning first function होता है, first step होता है management का, planning की हमने advantages देखे, planning की हमने importance देखी, advantages, फिर planning की हमने process देखी, बाकी के दो topics अब हम next video में ही discuss करेंगे, इन दोनों topics से related video का link म मैंने आपको इस वीडियो के description box में भी दे दिया है, आप देख सकते हैं, तो यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धनेवाद.